Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये घेरदार प्लाजो डिज़ाइन। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर दो मीटर फैब्रिक लिया है, ये रियोन फैब्रिक है। आप आपकी पसंद का कोई भी फैब्रिक यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पर दो मीटर फैब्रिक का यूज़ कर रहे हैं। देखिए इस तरह से हमें कपड़े को हमें दो भाग में फोल्ड कर कर अच्छे से बिछा लेना है। देखिए हमने यहाँ पर कपड़े को दो भाग में फोल्ड करके बिछा लिया है। हमें इसे में लंबाई में हमें इसे कट करना है। सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर हिप का मेज़रमेंट लेंगे। हमारे हिप यहाँ पर 40 इंच है, तो यहाँ पर हम हिप का चौथा भाग 40 इंच में हमें दो इंच प्लस करना है, तो 42 42 इंच का हम यहाँ पर चौथा भाग 12 इंच पर मैं यहाँ निशान लगा रही हूँ। आपका जितना भी हिप का मेज़रमेंट हो उसमें आप दो प्लस कीजिए और उसका चौथे भाग पर यहाँ पर निशान लगाइए। देखिए इस तरह से मैंने एक कॉर्नर पर यहाँ 12 इंच का निशान लगाया और दूसरा 12 इंच का निशान हमारा सामने वाले कॉर्नर पर, देखिए इस तरह से सामने वाले कॉर्नर पर भी हमने 12 इंच का निशान लगा दिया है। इसके बाद अब हमने जो निशान लगाया है उसको इस तरह से देखिए उंगली रखकर इस तरह से पकड़ते हैं निशान से और इस तरह से फोल्ड कर दीजिए। ऐसे उंगली रखकर आप जहां हमने निशान लगाया ऐसे फोल्ड कर लेंगे और ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी इसको फोल्ड कर लेंगे। जहां हमने 12 इंच का निशान लगाया उसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और हम बराबर भाग में इसे फोल्ड कर कर सही से बिछा लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसे फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। देखिए इस तरह से हमने इसे कट कर लिया है। अब हम इसे उरेब वाले भाग को उरेब वाले भाग में और सीधी साइड को सीधी साइड में इस तरह से बिछा लेंगे। यहाँ चारों चार भाग आपको मिलेंगे कपड़ा कट करने के बाद। तो इस तरह से सीधे वाले भाग को सीधे वाले भाग में और उरेब साइड को उरेब साइड में इस तरह से हम रख लेंगे। अब हमारे पास यहाँ पर फोर फोल्ड कपड़ा है। देखिए इस तरह से ऊपर एक भाग आपको बंद भाग मिलेगा और एक नीचे बंद भाग मिलेगा, तो आप कैंची से उसको काट कर अलग कर लीजिए। इस तरह से हमारे पास चार भाग तैयार है। अब इसके बाद हम यहाँ पर बेल्ट के लिए कपड़ा लगाएंगे। हम इसी में से बेल्ट लगाएंगे। आप बेल्ट यहाँ पर लास्टिक लगा सकते हैं या फिर नाड़ी भी लगा सकते हैं। दो इंच हम यहाँ पर बेल्ट के लिए जगह निकालेंगे। इस तरह से आप दो इंच पर निशान लगा लेंगे। दो इंच पर निशान लगाने के बाद अब हम आसन का निशान लगाएंगे। तो आसन के निशान के लिए हम यहाँ पर बारह इंच का निशान लगा रहे हैं। देखिए यहाँ पर हम 40 इंच का हिप का मेज़रमेंट ले रहे हैं, तो हम यहाँ पर आसन 12 इंच का लगा रहे हैं। आप अपने हिसाब आप अपने हिप के अनुसार आसन का यहाँ पर निशान लगाएं। अगर आपको आसन चार्ट का वीडियो देखना है तो मैंने अपने चैनल पर पहले अपलोड कर दिया है। मैं आपको यहाँ पर आई बटन में इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहाँ देखकर अपने आपके अकॉर्डिंग आसन का निशान लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से आसन का निशान लगाने के बाद मैंने यहाँ पर दो इंच का, हम दो इंच चौड़ाई पर अंदर की साइड दो इंच चौड़ाई पर निशान लगाएंगे।
देखिए इस तरह से दो इंच चौड़ाई पर हमने अंदर की साइड निशान लगाया है। अगर आप छोटे बच्चों का बना रहे हैं तो आप डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे। और उसके बाद ऊपर से हमने तिरछा मिला दिया है। अब हमारा देखिए अब हम इसके बाद लंबाई पर निशान लगाएंगे। तो जहां हमने बेल्ट का निशान लगाया है वहां इंच टेप रखकर इस तरह से लंबाई, जितनी भी आपकी लंबाई हो उस पर निशान लगाएंगे। मैं यहाँ पर अड़तीस लंबाई रख रही हूँ। नीचे मैं यहाँ हल्का सा इसे फोल्ड करूँगी तो एक इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा ले रहे हैं। इस तरह से उरेब साइड की तरफ से और सीधी साइड की तरफ हम निशान लगाएंगे और इसके बाद इस तरह से गोलाई में इसे हम मिला देंगे। देखिए हमने गोलाई में यहाँ अच्छे से आपको गोलाई देनी है। यहाँ पर इस तरह से गोलाई में हमने मिला दिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जो आसन का निशान हमने लगाया था उसकी हम कटिंग कर लेंगे और उसके बाद हम नीचे गोलाई में इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से नीचे से हमको अच्छे से गोलाई में इसकी कटिंग करनी है। देखिए इस तरह से हमें यहाँ पर चार भाग कपड़े के मिलेंगे। सबसे पहले हमने जो उरेब साइड है कपड़ों की उसको हम जोड़ लेंगे। देखिए इस तरह से उरेब साइड, दोनों भाग की उरेब साइड को हम जोड़ लेंगे। तो चलिए सबसे पहले मशीन से हम इन दोनों उरेब भाग को जोड़ लेते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको इसका घेरदार प्लाजो का ड्राफ्टिंग वीडियो भी देखना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए ड्राफ्टिंग वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो देखिए इस तरह से हम इसे जोड़ लेते हैं। सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पर इन्हें दोनों भाग को जोड़ लिया है। हमने सिर्फ अभी इन्हें उरेब भाग से जोड़ा है। अब इसके बाद हम इसे सेंटर से जोड़ेंगे एक दूसरे से। देखिए इस तरह से हम यहाँ पर, हमने यहाँ पर सिंगल कपड़ा ही बिछाया हुआ है तो हमें इस तरह से इन दोनों जोड़ों को जोड़ना है। जो हमारा आसन का निशान है उससे सीधे नीचे तक हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। देखिए हम इन दोनों भाग को इस तरह से पकड़कर सिलाई लगा देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम इन्हें आसन से जोड़ेंगे। अभी सिर्फ हमें इसे इन्हें आसन से ही जोड़ना है। दोनों भाग को इस तरह से हम आसन से जोड़ लेंगे। देखिए हमने यहाँ पर दोनों भाग को आसन से जोड़ लिया है। देखिए इस तरह से दोनों भाग को हमने आसन से जोड़ लिया। आसन जो से जोड़ने के बाद इस तरह से हम यहाँ पर तिरछी पैर में यहाँ पर इनकी तिरछी इस तरह से सिलाई लगाकर इनको दोनों पैर को जोड़ देंगे।
देखिए इस तरह से हमने दोनों भाग को इन्हें जोड़ लिया है। अब हमें इसमें बेल्ट लगाना है। आप चाहे तो इसमें नाड़ा भी डाल सकते हैं, लास्टिक लगा सकते हैं और बॉटम में हम पीको कर सकते हैं।
मैं यहाँ पर इसे दो आप यहाँ पर इसमें भी कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर इसमें इलास्टिक लगा लेंगे।
आप चाहे तो इसे ओट कर सिलाई लगा सकते हैं।
दो इंच हम इलास्टिक लेंगे, तभी हम यहाँ इलास्टिक अटैच कर देंगे।
तो चलिए सबसे पहले इसमें हम लास्टिक लगाते हैं। लास्टिक लगाने के लिए आपकी जितनी भी कमर है उसमें हम पाँच इंच कम कर कर उतना लास्टिक ले लेंगे। लास्टिक लेने के बाद देखिए इस तरह से हमें इनको दोनों मुँह को इसको जोड़ना है। देखिए इस तरह से अंदर की साइड हमें इसे जहाँ सिलाई लगी है वहाँ से इसे जोड़कर रखना है और इस तरह से फोल्ड करना है। हमें लास्टिक पर सिलाई नहीं लगानी है। इस तरह से लास्टिक को अंदर फोल्ड कर कर बाहर हम कॉर्नर पर सिलाई लगाएंगे। हमें लास्टिक पर सिलाई नहीं लगानी। देखिए इस तरह से धीरे धीरे हम फोल्ड करते हुए बिल्कुल कॉर्नर पर कपड़े पर सिलाई लगनी चाहिए, हमारी लास्टिक पर सिलाई नहीं लगनी चाहिए। अगर लास्टिक पर हमारी सिलाई लग जाएगी तो फिर हमारा लास्टिक फैलेगा नहीं। देखिए इस तरह से आप फोल्ड करते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरह से हमारा लास्टिक यहाँ पर लगकर तैयार है। आप चाहें तो ऊपर कॉर्नर पर भी हल्की कॉर्नर पर सिलाई लगा सकते हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर बॉटम को इस तरह से फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पीको भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे हल्का फोल्ड कर कर सिलाई लगा रही हूँ। हम इसे हल्का हल्का फोल्ड कर कर इस तरह से दोनों बॉटम में सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये नीचे बॉटम में भी हमने सिलाई लगाकर इसे रेडी कर लिया है। देखिए इस तरह से हमारा प्लाजो घेरदार प्लाजो बनकर तैयार हो गया। ये उसका फाइनल लुक। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.